हारे किसना आप देख रहे हैं टूमीडिया का जोतिश्व ग्यान विदेश जाकर पढ़ने रहने और जॉब करने की खुआई सदिकांस लोगों में होती है लेकिन किसी किसी का सपना पूरा हो पाता है और किसी का नहीं हो पाता ऐसे में आज हम आपको कुछ वास्तु टिप्स के वारे में बताने जा रहे हैं क्योंकि वास्तु सास्तर में कुछ ऐसे तरीके और टिप्स बताए गए हैं जिने फॉलो करने से विदेश जाने का सपना जल्द से जल्द पूरा हो सकता है यदि आप विदेश जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं, तो ऐसे में आपको कुछ टिफ्स फोलो करने होंगे विदेश जाकर पढ़ने का सपना देख रहे हैं, चातर का बैडरूम उत्तर परश्चिप दिशा में होना चाहिए इसके अलावा बिस्तर भी इसी दिशा में रखें, लेकिन बैडरूम में लाल रंग का प्रियोग ना करें ऐसा करने से आपका विदेश जाने का सपना जल्द पूरा होगा यदि आप भी विदेश जाने का सपना देख रहे हैं तो अपने कमरे में विश्व का मांचेतर अवश्य लगाएं या गलोबल रखें लेकिन ध्यान रहे कि उत्तर परश्चिम दिवार पर लगी हो मानेता है कि ऐसा करने से आपका विदेश जाने का सपना जल्द पूरा होगा यदि आप विदेश जाकर नौकरी करना चाहते हैं तो ऐसे में आपको हर मंगलवार को हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए साथ ही पूजा करने के बाद प्रसाद भी बाढ़ना चाहिए और हनुमान चालिसा भी पढ़नी चाहिए इसके अलावा जहां आप जोग करना चाहते हैं उसकी फोटो अपने कमरे में लगाएं जहां वह आपको बारवार दिखे ऐसा करने से हनुमान जी जल्द ही आपकी मुराद पूरी करेंगे पढ़ाई या नौकरी के लिए विदेज जाने का सपना देख रहे हैं और सफलता नहीं मिल रही तो आप अपनी परसनल चीज़ें जैसे डाकुमेंट्स और भी कोई चीज दक्षिन दिशा में ना रखें साथी दक्षिन पूर दिशा को खाली रखने की कोशिश करें ऐसा करने से आपको मिल रही ऐसा फलता में सफलता मिलेगी यदि आपकी नौकरी नहीं लग रही तो इसके लिए आप घर की उत्तर दिशा की दिवार पर आईना लगाएं आईना इतना बड़ा होना चाहिए जिसमें आपका पूरा शरीर नजर आए यह उपाय करने से जल्द से जल्द आपको नौकरी लगेगी तमाम को शुषो के बावजूद अगर आपको नौकरी नहीं मिल रही तो इसके लिए आप एक मुखी, दश्मुखी या ग्यारा मुखी रुद्राक्ष धारन करें ध्यान रखें कि मास मदिरा का सेवन करने वालों को रुद्राक्ष नहीं धारन करना चाहिए ऐसा करने से नौकरी मिलने की संभावना बढ़ जाती है दोस्तों आप देख रहे हैं कि हमने बताया कि विदेश जाने के लिए क्या-क्या हम उपाय करें जिससे हम विदेश यातरा कर सकें विदेश में नौकरी कर सकें, विदेश में अपना घर बना सकें यह वीडियो आपको कैसा लगा है हमें आपके कमेंट्स का इंतिजार है हारी किस्णा